Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम ये cushion cover का design बनाएंगे। बनाना भी बहुत इजी है इस design को, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो design बनाने के लिए दो कलर का कपड़ा लिया है मैंने। यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। कपड़े की कटिंग कर ली है मैंने। ये मैंने तीन पीस लिए हैं और ये भी हमारे तीन पीस हैं। तो मेजरमेंट में ये हमारे जैसे साढ़े तीन इंच है और यहाँ से भी साढ़े तीन इंच है। साढ़े तीन इंच बाय साढ़े तीन इंच का है। ये भी हमारा सेम है, इसके बराबर साढ़े तीन और साढ़े तीन इंचेस। उसके बाद इसी कलर की हमें ये स्ट्रिप्स लेनी है, लंबी लेनी है हमें। जैसे ये हमारी तीन इंच है और ये भी हमारी तीन इंच है। ये लंबे में काटनी है, हमारी कटिंग में लगेगी बाद में। अब सबसे पहले ये पीस रेडी करेंगे हम। तो ये एक पीस मैं इस कलर का लूँगी और एक इस कलर का लूँगी। ये दो पीस हमने बराबर रख लेने हैं इस तरह से। और ये सेंटर है हमारा, यहाँ से तिरछे में लाइन लगानी है एकदम बराबर रख के। ये सेंटर में लाइन लगी है। अब इसके बाद हम जितना silai के लिए कपड़ा लेते हैं उतना हम silai इधर ऐसे निशान लगा लेंगे। इस साइड में भी इतना ही लगाएंगे। ये निशान लगा दी है मैंने तीनों पीसीस पे। अब silai करेंगे हम। जैसे ये लाइन है हमारी साइड की और ये लाइन है, यहाँ पे silai करनी है। ये silai मैंने लगा दी है, यहाँ पे लगी है हमारी silai और ये silai लगी है। इसके बाद ये हमारा जैसे सेंटर है, यहाँ से हम कट कर लेंगे। ये कटिंग मैंने कर ली है। अब ये पीस है इस तरह से हमारा ये बनेगा खुल के। यहाँ पे हम आयरन कर लेंगे। यहाँ पर आयरन मैंने कर ली है। अब ये silai में हमारा कपड़ा थोड़ा आगे पीछे इस तरह से हो जाता है कॉर्नर से, तो यहाँ से हम कट करके सारे कॉर्नर बराबर कर लेंगे। ये हमारे सिक्स पीस रेडी हो गए हैं। अब इनको हम इस स्ट्रिप्स के साथ ज्वाइन करना है। जैसे ये हमारी स्ट्रिप्स है और ये हमारा इस साइड से पिंक वाली साइड आएगी, तो इस तरह से हम यहाँ से silai लगाएंगे। ये हमारा एक पीस ज्वाइन हो गया है वाइट पट्टी के साथ। अब ये कपड़ा है इसके बराबर यहाँ तक, इसे हमें कट कर लेना है। इसके बराबर एकदम बराबर करके कट करना है। ये हमारे दो पीस इस तरह से ज्वाइन हो गए हैं। ये पिंक इस तरह से आएगा ऐसे, यहाँ पे ध्यान रखना है हमें। अब ये पिंक वाली पट्टी हम यहाँ पे लगाएंगे। उसके बाद ये पहले हमारा ये ज्वाइन होगा पिंक के साथ ये पीस। यहाँ पर ध्यान रखिए हमें इस तरह से ज्वाइन करना है। ये वाइट हमारा इसके साथ आना चाहिए और ये पिंक इसके ऐसे आने चाहिए इसकी साइड में। तो इस तरह से ऐसे रखेंगे और यहाँ पे silai लगाएंगे।
ये silai लग गई है। अब ये दोनों पीसों को हम इस तरह से मिला लेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे बराबर रख के, जितना ये है उतना ही कट करेंगे। ये मैंने कट कर दिया है, बाद में भी हम कर सकते हैं। तो अब कट कर दिया है, यहाँ पे हम ज्वाइन करेंगे, लेकिन ये silai है हमारी दोनों बराबर आनी चाहिए, तो तभी हमारा ये अच्छे से बैठेगा design. तो यहाँ पे silai लगाते हैं। ये silai लगा दी है मैंने, ये देखिए हमारी ये एकदम बराबर आनी चाहिए silai से silai. अब ये हमारा लगा है, इसके बाद ये वाइट है तो इस साइड में हमारा ये वाइट वाला स्ट्रिप्स आएगा, तो यहाँ से हम silai करते हैं। ये वाइट वाली पट्टी मैंने लगा दी है। अब यहाँ से हम बराबर करके काट लेंगे। तो ये पीस हमारा इस तरह से बन गया। इसके बाद हमें इस साइड से ये पिंक लगाई है, तो पिंक यहाँ पे ये पहले हम इस तरह से यहाँ पे लगा के सेट करके देख लेंगे, ऐसे हमारे आने चाहिए ये साइड है। तो ये हमारे पिंक के साथ ही जुड़ेंगे पहले, तो इसे हम पहले इसके साथ ज्वाइन करेंगे यहाँ पर। ये पीस मैंने ऐसे ज्वाइन कर दिया है। अब इस पीस को हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पे silai लगाएंगे। बस यही ध्यान रखना है, ये silai हमारी बराबर आनी चाहिए। तो यहाँ पर silai लगाती हूँ। ये silai लगा दी है मैंने। अब यहाँ से हम बराबर करके एकदम काट लेंगे इसे। इसके बाद इस साइड से हम ये वाइट स्ट्रिप्स लगाएंगे। ये वाइट स्ट्रिप्स मैंने लगा दी है। अब यहाँ पे हम पिंक लगाएंगे इसके साथ ज्वाइन करके। ये मैंने इसके साथ अटैच कर दी है। अब यहाँ पे हम इसके साथ अटैच कर देंगे, यहाँ पे silai का ध्यान रख के। ये स्ट्रिप्स लगा दी है मैंने, यहाँ से हम कट कर लेंगे। स्ट्रिप्स लगने के बाद इस साइड में हम ये वाइट स्ट्रिप्स लगा देंगे। ये वाइट स्ट्रिप्स लगने के बाद इसके बाद हमें पिंक इसके साथ ज्वाइन करनी है। ये मैंने ज्वाइन कर दी है। अब यहाँ पे हम इसे ज्वाइन करेंगे silai लगा के। ये स्ट्रिप्स भी मैंने लगा दी है। इसके बाद हमें ये स्ट्रिप्स लगानी है यहाँ पे। ये वाइट मैंने लगा दी है। इसके बाद अब हमारी ये लास्ट बची है, तो इसे हमें इसके साथ ज्वाइन करना है। ये silai लगा के मैंने ज्वाइन कर दिया है। अब यहाँ पे हमें silai लगानी है यहाँ तक, ये silai को बराबर रखते हुए। ये स्ट्रिप्स भी लगा दी है मैंने। अब यहाँ पे हम आयरन कर लेंगे। देखिए हमारा design इस तरह से लग रहा है। इसके बाद हमें यहाँ से माप लेना है कितना है हमारा, तो चारों ओर से इस तरह से माप के जितना हमारा एक्स्ट्रा होगा यहाँ पे हम कट कर लेंगे। इतना बनने के बाद यहाँ पे हम थोड़ा design बनाएंगे और, तो इसके लिए मैंने ये पिंक कपड़ा लिया है। ये कपड़ा लिया है, ऐसा कुछ राउंड चीज ले लेंगे हम और यहाँ पे एक सर्कल बना लेंगे। ये सर्कल बना लिया है मैंने, इसको हम कट कर लेंगे। ये सर्कल मैंने कट कर लिया है, ये हमारा चार इंच है। अब इस सर्कल को हम इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे इस तरह से सिलते जाएंगे। नीडल में मैंने डबल धागा लिया है।
ऐसे सिल देंगे पूरे राउंड को। ये मैंने इस तरह से बड़े बड़े स्टिचेस में सिल दिया है। अब यहाँ से हम धागे को इस तरह से खींच लेंगे तो ये हमारा ऐसे फ्लावर जैसी शेप आ जाएगी। ये ऐसे फ्लावर जैसी शेप आ गई हमारी। यहाँ से हमें थोड़ा इस तरह से जो हमारे ये चुन्नट है इनको थोड़ा हम स्टिच करके थोड़ा ऐसे कम कर लेंगे, ऐसे थोड़ा हमारा हो जाएगा। ये हमारा इस तरह से फ्लावर बन गया है। यहाँ पे मैंने दो तीन नोट लगा ली है। इसके बाद हम बीड लेंगे। जैसे ये मैंने वाइट कलर का बीड लिया है, यहाँ पे ऐसे हम बीड को लगा लेंगे और इस तरह से एक दो बार बीड में से निकालेंगे नीडल को, पक्का हो जाए हमारा। ये मैंने इस तरह से दो बार निकाल लिया बीड में से। अब पीछे को हम धागा ले जाएंगे और यहाँ पे नोट लगा देंगे। ये हमारा फ्लावर रेडी हो गया। अब इस फ्लावर को हमें इस कॉर्नर में लगाना है यहाँ पे, और एक फ्लावर मैं बता रही हूँ यहाँ पे लगाना। जैसे ये कॉर्नर है, यहाँ से हम नीडल को इस तरह से निकालेंगे और फिर से हम यहाँ से ऊपर को निकालेंगे। ये नीडल को मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। अब यहाँ से हमें ऐसे छोटे छोटे स्टिच एक नीचे वाले कपड़े का और एक ऊपर वाले कपड़े का ऐसे लेना है। तो अच्छे से यहाँ पे हमें सेट कर देना है इसे। चारों ओर से हमें स्टिच लेके सेट करना है। इस तरह से आगे का करेंगे तो ये हमारा फिक्स हो जाएगा, निकलेगा नहीं। ये हमारा फ्लावर यहाँ पे फिक्स हो गया है। अब यहाँ से नीडल को हम पीछे जाके यहाँ पे दो तीन नोट लगा के बंद कर देंगे इसे, धागे को ख़त्म करेंगे। यहाँ पे फ्लावर यहाँ पे सेट हो गया है। यहाँ पे करेंगे पांच फ्लावर हमारे लगेंगे, तो पांचों सेट करते हैं। ये फ्लावर्स मैंने लगा दिए हैं। देखिए हमारे इस तरह से ये फ्लावर लगे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको लगाने हैं तो लगा सकते हैं, नहीं तो नहीं भी लगा सकते। तो ये हमारा design बन गया है। अब इसका हम cushion cover बनाएंगे। जैसे ये हमारा cushion cover है तो बैक का पार्ट हमें कट करना है। जैसे ये हमारा फ्रंट का पार्ट है तो बैक पार्ट हमें कट करना है। तो इस तरह से मैंने ये कपड़ा लिया है बैक के लिए। ये कपड़ा बैक के लिए हमें ये जैसे फ्रंट का है ये हमारा इतना बराबर आएगा, इसमें बैक का भी है हमारा, और इसमें एक्स्ट्रा हम सिक्स इंच लेंगे। यहाँ ये हमारा सिक्स इंच एक्स्ट्रा आएगा इस ऊपर वाले कपड़े से, बाकी हमारा सेम आएगा इस तरह से ऐसे। और सेंटर से हम कट कर लेंगे। तो ये मैंने कट किया हुआ है, पहले ही कट किया है कपड़ा। इसे हमें इस तरह से फोल्ड करना है, एक फोल्ड करके एक और फोल्ड करके यहाँ पे silai लगानी है। इस पीस पे भी silai लगाते हैं।
ये silai मैंने लगा दी, दोनों पीस हमारे रेडी हो गए बैक के लिए। इस पीस के साथ इन्हें अटैच करना है। तो इस पीस को जैसे हमारा ये फ्रंट का पीस है तो इसे हम इसी तरह रखेंगे सीधा, और ये हमारे बैक पार्ट है तो ये जैसे हमारी silai है सेंटर में आएगी और ये कॉर्नर से कॉर्नर मिला लेंगे। इसके बाद ये दूसरा पीस है, इसकी भी silai हमारी ये सेंटर में आएगी, यहाँ से हमारा कुशन डलेगा इस साइड से, तो ये हम कॉर्नर से कॉर्नर मिला लेंगे। ये हमारे दोनों कपड़े सेट हो गए हैं इस तरह से। यहाँ पे हमें silai लगानी है, इससे पहले हम यहाँ पे पिन लगा लेंगे ताकि हमारा सिलते टाइम ये हिले ना कपड़ा। ये पिन लगा के कपड़ा मैंने सेट कर दिया है। अब silai लगाएंगे यहाँ से लेके यहाँ पूरे चारों कॉर्नर में silai लगाते हैं, आधा इंच छोड़ के silai लगाएंगे। ये silai मैंने लगा दी है। अब ये कॉर्नर है जैसे, इसे हमें silai के पास इस तरह से कट लगा लेना है, silai नहीं काटनी, इस तरह से इतनी दूर से काटना है। इससे क्या हमारा जब सीधा करेंगे तो कॉर्नर एकदम हमारे अच्छे से आएंगे। चारों कॉर्नर से काट लेंगे हम। इसके बाद हम कुशन को सीधा करेंगे, अपने cushion cover को सीधा करेंगे। यहाँ से cushion cover को मैंने सीधा कर दिया है। अब इस तरह से हमारा ये design दिख रहा है। ये हमारा इतने मेजरमेंट में बन के रेडी हुआ है, 14 इंच, यहाँ से भी 14 है, 14 बाय 14 का ये cushion cover हमारा बन के रेडी हुआ है। इससे बड़ा बनाना है तो यहाँ पे ये हमने जो 6 लगाए हैं ये हम 7 लगा सकते हैं, तो हमारा बड़ा हो जाएगा। ये हमारी बैक साइड है, यहाँ से हम कुशन डालेंगे। अब देखिए इसमें मैंने कुशन डाल दिया है। देखिए कितना प्यारा हमारा कुशन का design लग रहा है। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो बेल बटन भी दबा लें, जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।